Hello guys, welcome back to the channel. कैसे आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. Crypto market में जितने भी इन्वेस्टर्स आते हैं वो ये चाहते हैं कि Crypto Market से वो अच्छा खासा पैसा निकाल के जाएं, अच्छा खासा प्रॉफिट निकालें from the Crypto Market. But फिर भी यहाँ पे 90% ऑफ द इन्वेस्टर जो आते हैं इन द Crypto Market वो कहीं ना कहीं फेल हो जाते हैं to make that profit, to book that profit. अब क्या-क्या ऐसी चीजें हैं, क्या-क्या गलतियां वो करते हैं, इसके बारे में डिस्कशन करते हैं इस वीडियो में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर और देना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आके आपके कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ये बोले कि हमारा व्हाट्सएप नंबर है तो उनसे बच के रहना, वो सारे के सारे स्कैमर्स है। किसी भी सोशल मीडिया से कभी भी हम आपसे कनेक्ट नहीं करते एंड किसी को भी आपने अपने crypto सेंड नहीं करने। किसी को अगर आपने अपने crypto सेंड करे तो समझ लीजिए वो crypto आपके हाथ से चले गए, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे, कोई भी उनको रिकवर नहीं करवा पाएगा। When it comes to the Crypto Market, यहाँ पे ये माना जाता है कि एक मार्केट ऐसी है जो काफी अच्छे प्रॉफिट्स हम लोगों को निकाल के दे सकती है एंड इसमें हमें शक भी नहीं है। बट काफी लोग यहाँ पे प्रॉफिट्स नहीं निकाल पाते, काफी लोग यहाँ पे लॉसेज में चल रहे होते हैं, काफी लोग यहाँ पे कभी भी उन्होंने प्रॉफिट निकाला ही नहीं है Crypto Market में। अब क्या-क्या रीजंस है उसके एंड आगे नेक्स्ट बुल रन के लिए ये मिस्टेक्स आप लोगों ने अवॉइड करनी है, उसके बारे में बात करते हैं इस वीडियो में। यहाँ पे सबसे पहली मिस्टेक की बात करें एंड ये हम नहीं बोल रहे कि सब लोग ही ये मिस्टेक करते हैं, but majority of the people ये मिस्टेक जरूर करते हैं। यहाँ पे काफी लोग कभी crypto परचेज ही नहीं करते, या अगर परचेज कर भी रखा है तो उसमें कभी डीसीए नहीं करते, या यहाँ पे परचेज करने के लिए वो वेट कर रहे होते हैं फॉर द राइट अपॉर्चुनिटी। अब उनके अकॉर्डिंगली राइट अपॉर्चुनिटी वो है कि उनको वो crypto जो है वो फ्री में मिल जाए। ये ऐसा हम क्यों बोल रहे हैं? आज के टाइम में भी काफी लोग इंटरेस्टेड हैं to enter into Crypto Market, but वो यहाँ पे आके प्राइस देखते हैं, प्राइस देखते हैं बिटकॉइन का, प्राइस देखते हैं काफी ऑल्ट कॉइन्स के जो उनको पसंद है, वहां पे जाके वो देखते हैं कि यार ये प्राइस तो ऑलरेडी यहाँ पे राइज हो चुका है। कंपेयर करते हैं फ्रॉम 2022 जहां पे मार्केट जो है काफी ज्यादा फॉल करी थी एंड काफी क्रिप्टोज ऐसे हैं जो काफी मेजरली यहाँ पे फॉल हुए थे। उस टाइम से आज का प्राइस वो कंपेयर करते हैं एंड वो बोलते हैं यार Crypto Market तो वापस ऊपर आ गई, अब कोई पॉइंट नहीं लग रहा हमें to invest our money in the Crypto Market. उसी के साथ साथ काफी ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने एक हाई में यहाँ पे काफी क्रिप्टोज परचेज करे थे। आज के टाइम में जब वो क्रिप्टोज डिस्काउंटेड रेट में मिल रहे हैं, वो लोग यहाँ पे डीसीए नहीं करना चाहते। The reasons are simple because वो ये बोलते हैं कहीं यहां से भी और नीचे चला गया तो हमारी बाकी की इन्वेस्टमेंट भी यहाँ पे चली जाएगी। अब इस चीज के लिए जो एक सिंपल सा सोल्यूशन है कि यहाँ पे आप लोगों ने लमसम में इन्वेस्ट नहीं करना, लॉट्स में आप इन्वेस्ट करते रहे। लॉट्स में आप जब इन्वेस्ट करते हो तो आपकी पॉकेट में इतना ज्यादा फर्क भी नहीं पड़ता। उसी के साथ साथ आपके crypto जो है वो एक्यूमुलेट होते रहते हैं। जैसे हम एक बैंक में आरडी खोलते हैं रिकरिंग डिपॉजिट, उसी तरीके से आप यहाँ पे एक एसआईपी भी ओपन कर सकते हो। एसआईपी ओपन करना काफी ज्यादा सिंपल है, हमने, हमने इसके बारे में काफी बार बात करी है। अगर आपने ऑटो एसआईपी करना है वो भी यहाँ पे अवेलेबल है, मैनुअल एसआईपी भी आप कर सकते हो। So according to your choice आप यहाँ पे पैसा डाल सकते हो। बट यस, Crypto Market में अगर प्रॉफिट निकालना है तो आपके पास क्रिप्टोज होने चाहिए। The second mistake which many of the people do is कि यहाँ पे डाइवर्सिफाई नहीं करते अपनी इन्वेस्टमेंट, वो रिस्ट्रिक्ट करते हैं अपने आप को टू वन और टू क्रिप्टोज।
यहाँ पे अगर हम Crypto Market की बात करें तो काफी ज्यादा क्रिप्टोज यहाँ पे आज के टाइम में अवेलेबल है। हम ये नहीं बोल रहे कि जाके आप लोग सारे के सारे क्रिप्टोज परचेज कर लो, बट जो टॉप नॉच क्रिप्टोज हैं वो आप वहां पे डाइवर्सिफाई कर सकते हो। And not only according to the crypto but उनकी कैटेगरी के अकॉर्डिंगली आपने यहाँ पे डाइवर्सिफाई करना बहुत ज्यादा जरूरी है। नेक्स्ट ट्रेंड किस कैटेगरी का आएगा इसके बारे में कोई नहीं जानता। आज के टाइम में जहां पे बातें चल रही है अबाउट एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, क्या पता नेक्स्ट बुल रन तक एआई का यहाँ पे ट्रेंड जो है वो डिसकंटिन्यू हो जाए, क्या पता नेक्स्ट बुल रन में अगेन मेटावर्स का यहाँ पे ट्रेंड शुरू हो जाए, क्या पता एआई का ट्रेंड कंटिन्यू रहे। तो यहाँ पे हमने डाइवर्सिफाई करना बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि नेक्स्ट बुल रन में जो भी कैटेगरी यहाँ पे आउट परफॉर्म कर रही है बाकी की कैटेगरीज को, वहां पे हमारी थोड़ी बहुत होल्डिंग होनी चाहिए। And this is the perfect example जहां पे आप अपना पोर्टफोलियो बना सकते हो अकॉर्डिंगली। एंड जहां पे हम लोग बात करते हैं पोर्टफोलियो की, वहीं पे आती है mistake number three. Mistake number three, and ये हम लोगों ने भी पहले करी है इनिशियल टाइम में जब हम Crypto Market में आए थे कि शिफ्टिंग आवर पोर्टफोलियो। जब हम कोई एक crypto परचेज कर लेते हैं एंड वहां पे हमें प्रॉफिट नहीं होता, हम लोग यहाँ पे देखते हैं कोई नया crypto आया है मार्केट में, उसकी काफी ज्यादा हाइप बनी है, हम लोग ये वाला फर्स्ट crypto सेल ऑफ करके वो पैसा डाल देते हैं इन दी अदर crypto. एंड हम अपने मन को ये बोलते हैं कि यार हमने और पैसा तो नहीं डाला है Crypto Market में, जितना डाला था वही हमने शिफ्ट कर दिया। अपना पोर्टफोलियो आप टच मत करो। यहाँ पे अगर आपने ब्लू चिप क्रिप्टोज परचेज कर रखे हैं, उनके बारे में रिसर्च कर रखी है इनिशियली, तो उनको आप टच मत करो, उनको आप अपने पोर्टफोलियो में रहने दो, उनको आप अपने वॉलेट्स में शिफ्ट करो। That is the best thing which you can do. यहाँ पे काफी लोग ये मिस्टेक्स करते हैं, देखते हैं कि दूसरा crypto यहाँ पे जंप कर रहा है, ये वाला crypto छोड़ के उस वाले crypto में चले जाते हैं। आज की डेट में एक ट्रेंड चल रहा था ऑफ पेपे कॉइन, काफी लोगों ने अपना पोर्टफोलियो ब्रेक करके पेपे में इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर दिया एंड ये बहुत बड़ी गलती करी लोगों ने। आज के टाइम में हम लोगों की बात करें या इन्वेस्टर्स की बात करें जो पेपे कॉइन में थे, मेजॉरिटी ऑफ द पीपल जिन्होंने पेपे में इन्वेस्ट करा वो करा एट अ हाई। आज के टाइम में वो वेट कर रहे हैं कि पेपे वापस रिकवर करे एंड उन्होंने जितना पैसा डाला है इन पेपे वो निकाले एंड वापस अपने पोर्टफोलियो में डाल के रख दे। यहाँ पे सबसे बड़ी मिस्टेक यही रहती है कि शिफ्टिंग योर पोर्टफोलियो, जो आपने क्रिप्टोज अपने पोर्टफोलियो में रख रखे हैं, आपने वो परचेज करे हैं फॉर सम और दी अदर रीजन, जो भी आपके रीजंस है आप लोगों ने उस पर भरोसा करना है, साथ ही साथ अपडेटेड भी रहना है उनके बारे में, क्या उनके बारे में न्यूज आ रही है, चाहे पॉजिटिव चाहे नेगेटिव। द फोर्थ मिस्टेक जो यहाँ पे लोग ज्यादातर करते हैं is not trusting the process. Cryptocurrency market की अगर हम लोग बात करें, यहाँ पे जब हम बिटकॉइन हाल्विंग की बात करते हैं, हिस्टोरिकल चार्ट जो बताता है वही हम आप लोगों को यहाँ पे बताते हैं। यहाँ पे एक क्वेश्चन जरूर आता है, will history repeat itself? Well, ये एक क्वेश्चन है जिसका आंसर कोई भी नहीं कर सकता, कोई भी नहीं कर सकता, बट सबकी अपनी अपनी अजम्पशन है, सबकी अपनी अपनी स्पेकुलेशन है कि हिस्ट्री अगर रिपीट करेगी अपने आप को तो बीटीसी जो है इतने लेवल्स तक पहुंच जाएगा। अगर वो रिपीट करती है अपने आप को तो बहुत बड़ी बात है, but not trusting the process and आप फिर भी Crypto Market में इन्वेस्टेड हो तो कहीं ना कहीं आप गलती कर रहे हो। अगर आपको भरोसा नहीं है कि हिस्ट्री अपने आप को रिपीट करेगी, फिर भी आप सोचते हो कि नहीं थोड़े बहुत क्रिप्टोज हम परचेज कर लेते हैं, इससे बेटर है कि आप क्रिप्टोज ना ही परचेज करें, बिकॉज अगर ये थॉट प्रोसेस से आप क्रिप्टोज परचेज करते हैं, you will be the first person जो यहां से Crypto Market से बाहर भाग जाएगा जब मार्केट जो है यहाँ पे एक साइडवे मूवमेंट करती है।
साइड में मूवमेंट पे होल्ड करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है अपने Crypto Market को। I know बहुत ज्यादा बोरिंग हो जाता है, बहुत बार ऐसा लगता है कि यार मार्केट कुछ भी नहीं कर रही, मार्केट के बारे में तो हमने बहुत कुछ सुना था, बट आज की डेट में वो रिटर्न्स हमें देखने को नहीं मिल रहे। उसकी वजह से काफी लोग ऐसे हैं जो होल्ड नहीं करते हैं, सेल ऑफ करके मार्केट से बाहर चले जाते हैं एंड बाहर जाके मॉनिटर कर रहे होते हैं कि यार अगर उस टाइम मैंने अपने क्रिप्टोज बाहर नहीं निकाले तो आज के टाइम में मेरे पास इतना प्रॉफिट होता। And not only holding your portfolio important है, बट ट्रस्टिंग योर पोर्टफोलियो वो भी यहाँ पे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जब आपने अपना पोर्टफोलियो बना लिया है तो उस पोर्टफोलियो पे आपको भरोसा होना चाहिए। भरोसा तभी होगा जब आप उसके बारे में रेगुलर रिसर्च करते रहोगे कि क्या चीजें वहां पे निकल के आ रही है, क्या न्यूज आर्टिकल बता रहे हैं, क्या चीजें वहां पे हो रही है। जब आप ये सारी चीजें अपडेटेड रहते हो तो वो आपको हेल्प करेंगी to hold your cryptos for a longer term. And इसी के साथ हम लोग बात करें, यहाँ पे काफी लोग ऐसे भी हैं जो ये बोलते हैं कि हमने जितना पैसा इन्वेस्ट करा उतना ही बाहर आ जाए Crypto Market से। अब ऐसा क्यों? काफी ऐसे लोग हैं जिन्होंने इन्वेस्ट करा था in Crypto Market when market was in a bull run in 2021। वहां पे काफी लोगों ने परचेजेस करे क्योंकि एक फोमो मोड आ जाता है, एक ग्रीड आ जाता है ह्यूमन बीइंग के अंदर कि वो लोग यार क्यों मिस आउट कर रहे हैं ये अपॉर्चुनिटी, ये प्रॉफिट जो यहाँ पे दूसरे लोग कमा रहे हैं। वहां पे काफी लोगों ने यहाँ पे इन्वेस्ट करा था, बट 21 के बाद 2022 का जो ईयर रहा वो बहुत बुरा रहा for the Crypto Market. Market जो है वो क्रैश करी, काफी लोगों ने यहाँ पे डीसीए जरूर करा, बट उसी के साथ साथ काफी ऐसे लोग हैं जो यहाँ पे होल्ड करते रहे अपने Crypto करेंसीज। उनका मानना यह है कि मार्केट जैसे ही रिकवर करेगी एंड उनका इन्वेस्टेड अमाउंट के बराबर वो crypto का पोर्टफोलियो आ जाएगा, वो मार्केट से बाहर चले जाएंगे, because they are currently in a dilemma कि Crypto Market शायद ऊपर कभी ना जाए। उनका ये मानना रहेगा कि मार्केट में जितना पैसा हमने डाला वो निकल जाए तो हमारे लिए वो ही प्रॉफिट है। एंड इस चीज को लेके काफी लोग यहाँ पे नर्वस भी होते हैं, काफी लोग यहाँ पे डरते भी हैं, बिकॉज उन्होंने यहाँ पे ज्यादा पैसा डाल दिया होता है इन Crypto Market. हमेशा जैसा कि हम लोग बताते हैं, तीन चीजें आप लोगों ने यहाँ पे मार्केट में करनी ही करनी है। सबसे पहले अपनी रिसर्च करनी है बिफोर परचेजिंग एनी crypto. किसी के कहने पे भी कोई भी crypto ना परचेज करे, ये हम आपसे रिक्वेस्ट करते रहते हैं। हमारे कहने पे भी कोई भी crypto जाके ना परचेज करे, उसके बारे में और रिसर्च करें तो ज्यादा बेटर है आप लोगों के लिए। The second most important thing कि यहाँ पे लमसम में ना इन्वेस्ट करें। जहां पे आप लमसम में इन्वेस्ट करते हो, एक ग्रीड में आके आप इन्वेस्ट करते हो, वहां पे अगर मार्केट 10% भी नीचे आती है, you are the first person जो मार्केट से बाहर जाने की सोचेगा, चाहे फिर वो लॉस बुक क्यों ना कराए। The third and most important thing is Crypto Market में कभी भी ज्यादा पैसा नहीं डालना है। जितना आप ज्यादा पैसा डालोगे उतना ज्यादा आप नर्वस होगे, क्योंकि आपकी एक लाइफ टाइम की सेविंग आप डाल देते हो इन दी Crypto Market. यहाँ पे हमेशा उतना ही पैसा डालो जितना कल की डेट में अगर वो जीरो भी हो जाए तो आपकी लाइफ में कोई भी फर्क ना पड़े। तभी आप Crypto Market से एक अच्छा खासा प्रॉफिट निकाल पाओगे, बिकॉज ये चीजें आपको हेल्प करेंगी to hold your cryptos. The next important point, लोग Crypto Market से अपना प्रॉफिट नहीं निकाल पाते इज बेसिकली बिकॉज उनको पता ही नहीं है कि उन्होंने किस प्राइस पॉइंट में यहाँ पे सेल करने अपने क्रिप्टोज। काफी लोग crypto परचेज कर लेते हैं, अच्छे खासे प्राइस में परचेज करते हैं, बट जब Crypto Market ऊपर की तरफ जाने लगती है वो लोग यहाँ पे वेट करते हैं। उनके अंदर एक ग्रीड आ जाता है कि मार्केट अभी ऊपर जा रही है, हमारा crypto भी पंप कर रहा है, लेट इट पंप फर्दर।
इनिशियल टाइम में जब आप परचेज कर रहे हो अपने crypto, आपके माइंड में या आपके नोटबुक में ये मेंशन होना चाहिए कि किस प्राइस पॉइंट में जाके आप लोग सेल करोगे एंड प्राइस पॉइंट आप कैसे फाइंड आउट करोगे। जहां पे हम लोग बात करते हैं प्राइस प्रेडिक्शन की, yes it is very simple to read about the price prediction जो कि आज की डेट में अवेलेबल है ऑन द इंटरनेट. बट यहाँ पे दो चीजें आप लोगों ने करनी है। जब आप प्राइस प्रेडिक्शन पढ़ते हो, डू नॉट ओनली फोकस कि ये कहां तक जा सकता है, ये भी फोकस करो कि वो अगर नीचे आता है तो कहां तक नीचे आ सकता है, एंड उसी के अकॉर्डिंगली प्लस इसके अकॉर्डिंगली कि आप कितना पैसा यहाँ पे इन्वेस्टेड रखना चाहते हो, आपके प्राइस टारगेट यहाँ पे इनिशियल टाइम में ही सेट होने चाहिए and that should be a part of your initial research. जब आप रिसर्च कर रहे हो किसी crypto के बारे में तो ये सारी चीजें वहां पे होनी चाहिए। जब आप यहाँ पे रिसर्च करते हो तो यहाँ पे प्रोज एंड कॉन्स आपको पता होने चाहिए उस crypto के जिसमें आप इन्वेस्टेड हो। यहाँ पे आप जब रिसर्च कर रहे हो आपको पता होना चाहिए कि अगर ये चीजें यहाँ पे होती हैं so that can be a thing जो ये crypto को ऊपर ले जा सकता है, इसका प्राइस जो है वो ऊपर ले जा सकता है। एंड लोग यहाँ पे ये प्रोसेस फॉलो नहीं करते, दैट इज वाई उनके माइंड में क्लियर नहीं रहता कि किस प्राइस पॉइंट में वो लोग सेलिंग करना चाहते हैं। एंड जब आप सेलिंग भी करो तब आपके पास तीन टारगेट्स होने चाहिए। जब हम लमसम में परचेज नहीं करते तो हम लमसम में सेलिंग भी नहीं करेंगे। यहाँ पे आपके पास थ्री टारगेट्स होने चाहिए। एक ऐसा टारगेट जो आपको लगता है बहुत इजीली अचीवेबल है उस crypto के लिए जो आपने इन्वेस्ट कर रखा है। Second target should be higher than your previous target. And जो थर्ड टारगेट है वो आप एक अजम्पशन के थ्रू ले सकते हो कि सोशल मीडिया में क्या-क्या यहाँ पे प्राइस प्रेडिक्शंस बता रहे हैं कि अगर वहां तक वो पहुंच गया you do not want to miss out on your profit. But वहां पे अगर वो नहीं पहुंचता है एंड वो crypto फॉल करने लगता है आफ्टर दी बुल रन, तो आपका first price target should be your third price target. इस चीज को याद रखना, उसको होल्ड करके नहीं चलना है लाइफ लॉन्ग आपने किसी भी crypto को। जहां पे हम लोग बात कर रहे हैं प्राइस प्रेडिक्शन की, जहां पे हम लोग बात कर रहे हैं प्राइस टारगेट्स की, वहां पे एक और चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। काफी लोग यहाँ पे क्रिप्टोज परचेज कर रहे हैं only till the next bull run, but उसी के साथ साथ काफी ऐसे इन्वेस्टर्स हैं इंक्लूडिंग माई सेल्फ जो यहाँ पे काफी ऐसे क्रिप्टोज परचेज कर रहा है जो शायद नेक्स्ट बुल रन में उसको सेल ऑफ नहीं करेगा। काफी ऐसे क्रिप्टोज हैं जो हम उसके आगे भी होल्ड करके चलेंगे, बिकॉज काफी ऐसे क्रिप्टोज हैं जिनमें काफी चीजें हैं जो प्लान्ड है, जिनके रोड मैप यहाँ पे मेंशन है, बट वहां पे वो चीजें यहाँ पे खत्म नहीं होंगी till the next bull run. The maximum we can do is in the next bull run कि उसको सेल ऑफ करके अगेन हम परचेजेस करें जब मार्केट में एक डंप आएगा। बट उसके लिए भी यहाँ पे आप लोगों को काफी रिसर्च करनी पड़ेगी। अगेन आप लोगों ने डिसाइड करना पड़ेगा कौन से टारगेट में आप उसको सेल करोगे एंड अगेन किस टारगेट में आप उसको दोबारा परचेज करोगे। ये सारी चीजें अगर आपके माइंड में क्लियर है तो यस, ये ट्रेडिंग आप कर सकते हो in the next bull run. But उसी के साथ साथ if you are looking to just hold the crypto तो वो भी काफी लोग यहाँ पे करते हैं। डज नॉट मैटर कितने बुल रन आए उससे पहले, डज नॉट मैटर कितनी बार मार्केट जो है वो फ्लक्चुएट करे। काफी लोग ऐसे हैं जिन्होंने बिटकॉइन परचेज करा था इन दी इनिशियल टाइम, वो आज के टाइम में उन्होंने एक बार भी बिटकॉइन सेल ऑफ नहीं करा है मार्केट में, and they are looking for a price target जो शायद हम लोग या आप लोग यहाँ पे सोच भी नहीं सकते। The last and most important point, I know ये पॉइंट मैंने कवर कर लिया है इन दी प्रीवियस पॉइंट्स, बट यहाँ पे आता है ग्रीड।
एक ह्यूमन बीइंग की टेंडेंसी रहती है टू बी मोर ग्रीडी। जब उसको प्रॉफिट दिखता है तो ये सोचता है कि और प्रॉफिट हम लोगों को मिल जाए तो ज्यादा अच्छा है। एंड इस ग्रीड के चक्कर में हम लोग काफी बार ऐसे क्रिप्टोज में इन्वेस्ट कर लेते हैं जिसको शायद हम यहाँ पे इग्नोर करके चल रहे होते हैं इनिशियल टाइम में। ऐसे काफी क्रिप्टोज परचेज कर लेते हैं जिसके बारे में शायद किसी ने बात करी थी। ऐसे काफी क्रिप्टोज परचेज कर लेते हैं जो हम देखते हैं किसी और के पोर्टफोलियो में जो हमारे पास नहीं है। हम लोगों को ये लगता है कि यार वो ज्यादा प्रॉफिट कमाएगा हमसे, तो हम लोग भी जाके उसमें इन्वेस्ट कर देते हैं। हम उसमें जाके इन्वेस्ट कर देते हैं वो पैसा जो हमने यहाँ पे पैसा रखा था to DCA in our old portfolio. ये गलतियां नहीं करनी है। उसी के साथ साथ जब भी बुल रन आता है ज्यादा ग्रीडी नहीं होना है। मार्केट में जब बुल रन आता है, I know यहाँ पे एक कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो जाता है अपने इमोशंस को। इमोशनल यहाँ पे हो जाते हैं लोग एंड उसी के साथ साथ उनके प्राइस टारगेट जो है वो स्काई रॉकेट हो जाते हैं। वो रातों रात यहाँ पे करोड़पति बनने की सोचते हैं when the bull run comes. But यहाँ पे आपने थोड़े अपने इमोशन जो है वो कंट्रोल में रखने पड़ेंगे। कंट्रोल में जितना आप अपने इमोशंस रखोगे उतना आपके लिए बेटर है। यहाँ पे किसी भी crypto के साथ आपने यहाँ पे जिंदगी नहीं बितानी है। एंड जब जिंदगी नहीं बितानी है तो इट इज इंपॉर्टेंट कि आप उसको सेल करो at the right price point, जो आपको लगता है कि यहां से ऊपर नहीं जाएगा, क्या पता वो crypto उसके बाद उसके ऊपर भी जाए। बट यस, एक आइडिया आपके पास होना चाहिए ड्यूरिंग योर इनिशियल रिसर्च कि कहां पे हम लोग इसको सेल करेंगे एंड उसमें स्टिक रहना है आप लोगों ने, अनटिल अनलेस उसके बारे में कोई यहाँ पे नेगेटिव न्यूज सामने ना आ जाए in the middle of the run. And अगर आप ये मिस्टेक्स अवॉइड करते हो you will be in the bracket of 10% जो Crypto Market से हमेशा प्रॉफिट्स निकालते हैं। हम लोग भी नेक्स्ट बुल रन में काफी अच्छे प्रॉफिट निकालेंगे and that is why we are still doing DCA. आज के टाइम में भी लोग डीसीए इसलिए कर रहे हैं क्योंकि मार्केट में क्रिप्टोज की वैल्यू काफी कम है। उनके ऑल टाइम हाई से भी अगर आप कंपेयर करते हो आज के टाइम में काफी ऐसे क्रिप्टोज हैं जो 70% डाउन चल रहे हैं। वहां पे हम लोग डीसीए करने की सोचते हैं, वहां पे हम लोग ये नहीं सोचते कि ये 70% डाउन है, यहाँ पे अभी नहीं परचेज करना, ये 100% डाउन आ जाएगा, फ्री का मिलेगा तब परचेज करेंगे, ऐसा नहीं होता। You will have to look into your targets, buying targets, selling targets आपके माइंड में क्लियर होंगे तभी आप यहां से प्रॉफिट निकालोगे। विद दैट सेड गाइस, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.